हेलो फ्रेंड्स, ये मेरा एक इंडोर scene है जो छोटा सा सेटअप बनाया हुआ है। ये मेरा सीलिंग है, सीलिंग पे एक लाइट लगाई हुई है जो मेरे scene के अकॉर्डिंग है। सो ये मेरा दो वॉल को मैंने रेड और येलो कलर दिया हुआ है और एक मेरा स्पेयर है। ये मेरा जो आर्नोल्ड सेक्शन है, जो आर्नोल्ड टैब सेक्शन है, एक और हमारा टैब सेक्शन है। यहाँ पे देखें सैम्पलिंग के बारे में पढ़े थे और ये ray depth है। ये दोनों पैरामीटर सेम दिख रहे हैं हमें, डिफ्यूज स्पेकुलर ट्रांसमिशन और सेम पैरामीटर ray depth में हमें दिखाई दे रहे हैं। ray depth क्या करता है, जो हमारा सैम्पलिंग है उसके बारे में हम लोगों ने पिछले वीडियो में पढ़ा था। जो क्वालिटी होती है उसको इम्प्रूव करने के लिए हम सैम्पलिंग को यूज़ करते हैं और हमारा रेंडर क्वालिटी जो जिस तरीके से निकालना होता है उसके लिए हम इन सब पैरामीटर्स को यूज़ करते हैं जो हमारा सैम्पलिंग का पैरामीटर होता है। ray depth क्या करता है, ये रिस्पॉन्सिबल होता है लाइट को bounce करने के लिए और contact करने के लिए डिफरेंट सरफेसेस के लिए हमारे जो scene है, मतलब जो हमारी लाइट है वो एक surface से दूसरे surface पे, जैसे मान लीजिए ये हमारा एक scene है, अभी स्पेयर है और हमारा जो वॉल है, तो उस पे हमें किस तरीके से लाइट को आपस में bounce कराना है उस पैरामीटर की सेटिंग होती है कि हमें लाइट को bounce कितनी बार कराना है। उस तरीके की सेटिंग हम ray depth के अंदर, जो ray depth हमारा टैब है इसके अंदर हम सेट करते हैं। इसके अंदर भी सेम डिफ्यूज़ स्पेकुलर ट्रांसमिशन है। तो सबसे पहले हम लोग डिफ्यूज़ पे स्टडी करते हैं कि डिफ्यूज़ किस तरीके से हमारा जो लाइट रेज है उसको किस तरीके से bounce करता है, किस तरीके से ये पैरामीटर ग्रैब करता है। जो है अभी मैं डिफ्यूज़ को ज़ीरो कर देता हूँ, डिलीट कर देता हूँ जो मेरे पहले के इमेजेस हैं। डिफ्यूज़ को मैं ज़ीरो कर दिया तो ये देखिए ये मेरा scene रेंडर हो रहा है। तो सबसे पहले हमने डिफ्यूज़ को ज़ीरो किया और उसके बाद हम यहाँ पे ये जो हमारा कमेंट सेक्शन है यहाँ पे हम लोग क्या किया है वो चीज़ लिख सकते हैं। तो मैंने ray depth diffuse equal to zero कर देता हूँ कि याद रहे कि हमने कितना पैरामीटर यूज़ किया था। तो ये हमारा ज़ीरो हो गया और इसका एक स्नैपशॉट ले लेंगे जो है हम आगे रेंडर में कंपेयर करेंगे। डिफ्यूज़ को मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ, जो डिफ्यूज़ पैरामीटर है हमारा ray depth के अंदर उसको मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ। तो मैं इस इमेज को सेव भी कर लेता हूँ एक।
और दोबारा से लॉन्च करूँगा, जो हमारा रेंडर व्यूअर होता है रुक जाता है। अब इसको डिफ्यूज़ को मैंने वन कर दिया तो ये हमारा रेंडर हो रहा है। जो ray depth diffuse है उसको वन करके रेंडर मैंने स्टार्ट कर दिया है। ये देखिए दोस्तों, ये scene हमारा रेंडर हो गया। अब यहाँ पे मैं इस कमेंट सेक्शन में ray depth की वैल्यू वन डाल देता हूँ। अब देखिए इसमें क्या डिफरेंट हुआ, जो हमारी लाइट bounce कर रही थी एक surface से दूसरे surface में, उसको मैंने ज़ीरो कर दिया था डिफ्यूज़ में। डिफ्यूज़ क्या करता है कि एक surface से दूसरे surface में ray depth diffuse जो है bounce करता है। जो ये हमारा पैरामीटर होता है डिफ्यूज़ को एक surface से दूसरे surface में हमारा लाइट bounce करने के लिए होता है। सो ये देखिए, ये हमारा रेड कलर का जो वॉल है वो रिफ्लेक्ट कर रहा है, जो bounce कर रहा है। एक्चुअल में ये रिफ्लेक्शन नहीं है, ये bounce कर रहा है, लाइट bounce कर रहा है। और जो ये येलो कलर का है वो भी जो है रिफ्लेक्ट कर रहा है। और जब मैंने डिफ्यूज़ को ज़ीरो किया तो ये रिफ्लेक्शन जो ये bounce है, light bounce, light rays bounce है, वो नहीं हो रहा था। ये काम करता है हमारा जो है ray depth diffuse. तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है कि किस तरीके से इसकी सेटिंग हम लोग रखें। अब मैं इस ray depth को फाइव कर देता हूँ, दोबारा रेंडर करता हूँ इसको, और रेंडर करके मैं इस इमेज को सेव कर देता हूँ एक जगह पे। उसके बाद इसको हम लोग कंपेयर करेंगे क्या डिफरेंट आता है। सो, दोस्तों ये देखिए, ये हमारा जो है जो डिफ्यूज़ का वैल्यू एक में ज़ीरो रखा, एक में वन रखा और एक में पाँच रखा, लेकिन कोई एक और पाँच वाले जो हमारे डिफ्यूज़ है उसमें कोई ज़्यादा डिफरेंट नहीं दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब जो है जो लाइट bounce है उसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं शो करता है इस पैरामीटर में। जो ray depth diffuse है उसमें हम अगर वैल्यू वन रखते हैं तो ये उतने से ही हमारा जो लाइट का bounce है वो कंप्लीट कर लेता है। हमें यहाँ पे ज़्यादा वैल्यू देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। दे जो इस इमेज में आप लोगों ने देखा कि कोई डिफरेंट नहीं है, जो वैल्यू वन है और जो वैल्यू फाइव है उसमें कोई भी डिफरेंट नहीं ज़्यादा हमें शो कर रहा है। सो थैंक यू दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को स्पेकुलर के बारे में बताऊंगा। सो थैंक्स दोस्तों।